Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आपको थाली को देख के अंदाज़ा हो गया होगा कि आज क्या बनने वाला है। जी बिल्कुल, आज हम बनाएंगे छोले और भटूरे। फ्रेंड्स, Chhole bhature सभी के पसंदीदा होते हैं, बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत पसंद होते हैं। तो फ्रेंड्स, आज ये जो Chhole bhature बन रहे हैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनेंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे, बिल्कुल बाज़ार जैसे। और आप इसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितने टेस्टी बने होंगे। फूले फूले Chhole bhature बनाएंगे घर पे। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए एक बड़े से बाउल के अंदर मैंने दो बाउल भर के मैदा डाली है और फिर मैंने इसी के साथ डाली है सूजी। एक छोटा बाउल भर के इसमें सूजी डाली है। सूजी आपके पास बारीक वाली या मोटी वाली जो हो वो डाल सकते हैं। इसी के साथ डालना है नमक। हल्की सी अजवाइन मैंने इसमें ऐड की है, आपको पसंद नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं। अजवाइन को रब करके इस तरह से डाल देना है। हल्का सा डाला है मीठा सोडा। फिर मोयन के लिए ऑयल डालना है, दो छोटे चम्मच ऑयल डाला है। अच्छे से एक बार इस तरह से मिक्स करके चेक कर लिया है perfect है या नहीं। मुट्ठी बांध के देखिए, मुट्ठी में अगर बंध रहा है मतलब perfect है, तो मोयन perfect लग चुका है। दोस्तों, मैदा में मोयन perfect होने से ही भटूरे फूले फूले बनेंगे, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। फिर एक छोटा बाउल भर के मैंने इसमें डाला है दही। दही डालने से भी perfect Bhature बनेंगे, तो एक बाउल भर के दही डाल देना है और अच्छे से पहले कर लेना है मिक्स। फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें डो लगा लेना है। तो मैंने ना तो ज़्यादा टाइट और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट डो लगाया है। तो डो लगने के बाद हमें एक थाली के अंदर या परात में या बड़े से जो भी बर्तन हो उसके अंदर इसे इस तरह से पटक पटक के हमें इस डो को पटक पटक के गूँथने से बहुत ही अच्छे फूले फूले हमारे भटूरे बनेंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बस छोटी मोटी जो इसकी टिप्स है वो आप अच्छे से नोट कीजिएगा। आप चाहे तो इसे किचन काउंटर पर भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आप देख रहे हैं अभी अंदर से फटा-फटा दिख रहा है। बस अच्छे से इसे बाउल में मैंने डो लगाया था उसी के अंदर डाला है मैंने ऑयल। ऑयल लगा के डो को इसमें इस तरह से घुमा देना है और फिर हाथ पे भी हल्का सा ऑयल लगा के हमें इस पर इस तरह से लगा के इसे ढक्कन लगा के रख देना है साइड में। जब तक ये सेट होता है हम छोले बनाने की तैयारी करते हैं। तो बहुत ही टेस्टी ये छोले दिख रहे हैं। इसे बनाने के लिए क्या करना है, एक कढ़ाई के अंदर मैंने एक छोटा चम्मच ऑयल डाला है और कुछ खड़े मसाले डाले हैं। तो खड़े मसाले में दो लौंग, दो काली मिर्च और फिर मैंने सूखी लाल मिर्च डाली, दालचीनी का टुकड़ा डाला है, हरी इलायची और, और बड़ी वाली इलायची डाली, लहसुन डाला है, प्याज डाला है और हरी मिर्च, और सभी को हमें अच्छे से दो मिनट तक गोल्डन होने तक पका लेना है।
तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है। कलर चेंज होने के बाद गैस की फ्लेम ऑफ की है और इसे मैंने ठंडा होने के लिए इसे ही छोड़ दिया है। तो जब तक ये ठंडा होता है हम छोले देख लेते हैं। तो अब छोले मैंने रात को भिगो के रखे थे, अच्छे से रात को भिगोए थे मैंने ताकि ये सुबह तक अच्छे से फूल जाए। आप चाहे तो छः से सात घंटे भिगो सकते हैं, मैंने दस से पंद्रह घंटे भीगने के लिए छोड़ दिए थे। आप देख सकते हैं आराम से टूट रहे हैं, मतलब फूल चुके हैं और अच्छे से गल चुके हैं। अब इसे भिगोने के लिए करना क्या है, बाउल के अंदर आप छोले डालिएगा, एक बार धो लीजिएगा। उसमें आपको नमक डालना है एक छोटा चम्मच और एक छोटा चम्मच मीठा सोडा डाल के भीगने के लिए छोड़ देना है। तो छोले तैयार है। अब मैंने छोले के लिए चाय का पानी बनाने के लिए मैंने एक गिलास पानी डाला है पैन में और दो छोटे चम्मच मैंने बॉईल होने के बाद डाल दी है चाय की पत्ती। चाय का कड़वापन ना आए इसलिए मैंने इसमें कॉफ़ी पाउडर डाला है। तो आधा छोटा चम्मच कॉफ़ी पाउडर आपके पास हो तो आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। कॉफ़ी पाउडर डाल के मैंने इसे दो से तीन बार अच्छे से मिक्स कर दिया है और फिर अच्छे से इसे उबाल लेना है जब तक कि चाय अपना कलर नहीं छोड़ देती। तो मैंने अच्छे से इसे बॉईल कर लिया है। अब बॉईल होने के बाद गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे भी रख देना है साइड में। बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है, आप देख सकते हैं। इसे रख दिया है साइड में। अब जो मसाला हमने भुना था वो अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो हमें डालना है मिक्सर जार में और अच्छे से इसकी प्यूरी बना लेनी है। फ्रेंड्स, आप इसमें अदरक भी ऐड कीजिएगा, मैं भूल गई थी, मैंने इसमें बाद में अदरक डाली है, तो अदरक डाल के पीस लिया है। मसाला तैयार है, चाय का पानी तैयार है, छोले तैयार है। तो अब छौंक लगाते हैं। इसे डायरेक्ट हमें कुकर में ही बनाना है। तो कुकर में मैंने डाला है चार बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो जीरा डालना आधा छोटा चम्मच, तेज पत्ता डालना है एक। फिर अच्छे से चटकने के बाद हमें जो मसाला हमने पीस के रखा है वो इसमें डाल देना है और अच्छे से जाली आने पर इसे भून लेना है। फिर हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं। तो हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, चाट मसाला, गरम मसाला और फिर मैंने इसमें डाला है चने का पाउडर, मतलब चना मसाला पाउडर डाला है। अब सभी को अच्छे से भून लेना है। अब ये सभी मसाले मैंने मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। वैसे मैंने सभी मसाले एक एक छोटे चम्मच डाले हैं और सभी को अच्छे से भून लिया है। और फिर मैंने सारे चने मैंने इसमें डाल दिए हैं और अच्छे से एक बार कर दिया है मिक्स। अब फ्रेंड्स, आप इस जगह चाय का पानी नहीं डालना चाहे तो आप एक चाय की पत्ती को कपड़े में बांध के अच्छे से पोटली बना के वैसे डाल सकते हैं, तो वैसे भी इसका कलर आ जाएगा इस। और फिर मैंने इसके अंदर एक आलू को चार पीसेस में छील के अच्छे से डाल दिया है। आलू डालने से ये थोड़ा थिक और ग्रेवी बनेगी, तो इसमें आलू आपको पसंद हो तो ऐड कर सकते हैं, वैसे भी आप इसे सिर्फ छोले बना सकते हैं। फिर से मिक्स किया है, जार को धो के पानी डाल दिया है। अब जो चाय का पानी था वो हमें इसमें छान के इस तरह से डाल देना है। अच्छे से छान के मैंने सारा चाय का पानी डाल दिया है और अभी से आप इसका कलर देख सकते हैं कितना शानदार दिख रहा है। फिर से कर लेना है मिक्स। अब मैंने इसमें एक कप पानी और डाला है और फिर कसूरी मेथी डाली है। कसूरी मेथी डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाएगा।
फिर से मैंने इसे मिक्स करके ढक्कन लगा के छः सीटी आने तक पकने दिया है। छः सीटी बाद इसे होने देते हैं ठंडा। भटूरे के आटे को देख लेते हैं, मतलब जो मैदा हमने डो लगा के रखा है उसे चेक करते हैं। तो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। जब तक आप छोले बनाएंगे तब तक ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो आप पहले डो लगा के रखिएगा। तो ये भी एक टिप है, तो आप इसे भी नोट कीजिएगा। अच्छे से वापस से मैंने इसे पटक पटक के इस तरह से 10 से 12 बार डो को तैयार कर लिया है। फिर छोटी छोटी लोई बना के हमें इसका भटूरा बनाना है। तो अब आप छोटा बड़ा जैसे चाहे बना सकते हैं। अब एक टिप और है कि जब आप भटूरा बेल के ऑयल में डालें तो ऑयल हाई फ्लेम पे गर्म होना चाहिए। फिर डालने के बाद ये तुरंत ही फूल जाएगा, तो आप इसे पलट दें और लो फ्लेम पे अच्छे से सेकाई कर लें। और कढ़ाई में ऑयल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बस कम ही होना चाहिए। आप देख सकते हैं बहुत कम ऑयल में भटूरा बन के तैयार हो चुका है और बिल्कुल perfect फूला फूला है। सारे भटूरे मैंने इसी तरीके से बनाए हैं, छोटे बड़े आपको जैसे पसंद है बना सकते हैं। अब कुकर को भी मैंने खोल के चेक कर लिया है। जो आलू हमने डाले हैं अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। तो करना क्या है, इन्हें अच्छे से बिल्कुल महीन मैश कर देना है। मैश करके इसी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद गैस पे रखा है वापस से कुकर और दो मिनट पका लिया है ताकि अच्छे से थिक हो जाए। और आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार फूले फूले भटूरे बनके तैयार हो चुके हैं। और इधर हमारे छोले भी perfect हो चुके हैं। ग्रेवी देख सकते हैं और कलर देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। बारीक कटी मैंने प्याज डाली है, अदरक के लच्छे डाले हैं और जो हमने भटूरे बनाए हैं वो रख दिए। तो बिल्कुल भी फूटे नहीं हैं, बिल्कुल फूले फूले हैं अभी तक आप देख सकते हैं। और इसी के साथ प्याज रख दी है, हरी मिर्च रख दी है और नींबू भी रख दिया है। तो भाई आ गया ना आपके मुंह में पानी। अभी आपको मैं इन्हें फोड़ के दिखाती हूँ कितना perfect है भाई। अंदर से भी अच्छे से सिकाई हुई है, बाहर से भी। तो आपके मुंह में पानी आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं इसे एंजॉय करती हूँ, आप भी बनाएं, इसे एंजॉय करें। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाएं। Thank you so much friend.